तीनों कृषि कानून रद्द करने के बाद अब सरकार Kisano की सभी मांगे मानने को तैयार हो चुकी है, लेकिन सरकार द्वारा Kisano पर दर्ज मामले की वापसी में लगाई गई शर्त और एमएसपी कमेटी को लेकर Kisano की आपत्तियों के चलते अभी तक आंदोलन को लेकर तस्वीर साफ नहीं हो पाई है। Sanyukt Kisan Morcha का कहना साफ है कि जो भी फैसला होगा एकमत से होगा। तो क्या है Kisano की चिंता, देखिए रिपोर्ट। Sanyukt Kisan Morcha ने साफ कर दिया है कि वो तब तक अपना आंदोलन वापस नहीं लेंगे जब तक सरकार आंदोलन के दौरान Kisano पर दर्ज सभी मामले वापस लेने को तैयार नहीं होती है। केंद्र की तरफ से मंगलवार को Sanyukt Kisan Morcha को जो प्रस्ताव भेजा गया था, उसमें Kisano के आंदोलन वापसी के बाद उन पर दर्ज मामले वापसी की प्रक्रिया शुरू करने की बात कही गई थी। इसे लेकर Kisano ने बैठक में साफ कर दिया कि वो हरियाणा के जाट आंदोलन वाली भूल नहीं करेंगे। जाट आंदोलन में सरकार के साथ आंदोलनकारियों का समझौता होने के बाद आंदोलनकारी आज भी मुकदमों का सामना कर रहे हैं। इसी बात को लेकर किसान और सरकार के बीच समझौते में बड़ी अड़चन आ रही है। अब सरकार की ओर से किसान मोर्चा को जो नया प्रस्ताव भेजा गया है, उसमें Kisano पर दर्ज सभी मुकदमों को निलंबित करने की बात कही गई है। सरकार की ओर से आश्वासन दिया गया है कि जब तक Kisano पर दर्ज मुकदमे वापसी नहीं होंगे तब तक इस मामले में कोई कार्रवाई नहीं होगी। लेकिन किसान मोर्चा सरकार से इस मामले में समय सीमा तय करने की मांग कर रहा है। साथ ही एमएसपी कमेटी में भी किसान मोर्चा द्वारा तय किए गए किसान संगठनों को शामिल करने की बात पर किसान मोर्चा अड़ा हुआ है। इस पर अभी तक सरकार की ओर से कोई स्पष्टीकरण नहीं आया है, इसलिए आंदोलन को लेकर आज भी कोई फैसला नहीं हो पाया। लेकिन जिस तरह से सरकार ने अब Kisano के प्रति नरम रुख दिखाया है, उसे लेकर जरूर इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि Kisano का सरकार के साथ जल्द समझौता हो सकता है। दरअसल सरकार Kisano के आंदोलन को जल्दी से जल्दी समाप्त कराना चाहती है, क्योंकि अगले साल की शुरुआत में यूपी, उत्तराखंड और पंजाब समेत पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। अगर Kisano का आंदोलन जारी रहता है तो बीजेपी को इसका नुकसान विधानसभा चुनावों में हो सकता है, खासतौर पर पंजाब और यूपी में। db live ki report.